Fifty nine.
नौ मिनट, ओके। जी बेटा, अस्सलाम वालेकुम। हम लोग पढ़ रहे थे operational amplifier as a comparator, op amp as a comparator, याद है आपको? आ, और हम इससे night time switch, night time gate light जला सकते हैं ऑटोमेटिकली, हम अलार्म सिस्टम बना सकते हैं। मैं एक से एक दो क्वेश्चन करा दूं आपको, फिर आगे चलते हैं। ओके, आ, गर्मी हो गई आजकल, है ना? Electronics 140 पेज नंबर। जी जनाब, आ रही है स्क्रीन पे नज़र? जी मेरा बेटा, नवंबर 09 वेरिएंट 41 क्वेश्चन नंबर 10। हाँ जी बेटा, सो सर्किट फिगर 10.1 may be use to indicate temperature change. Temperature change indicate करने के लिए है, ज़रा गौर से देख लें, ये कंपेरेटर सर्किट है। The resistance of thermistor at 16 degree is 2100 ohms. Okay, uh, 16 degree पे उसकी रेजिस्टेंस, 16 डिग्री पे रेजिस्टेंस कितनी है? 2100 ओम्स। और 18 डिग्री पे उसकी रेजिस्टेंस है 1900। 18 डिग्री पे उसकी रेजिस्टेंस है 1900 ओम्स। और ये पी रेजिस्टर 2000 ओम्स का रेजिस्टर है, ये, ये, ये 2000 ओम्स का है। 2000 ओम्स, 2000 इसकी भी रेजिस्टेंस है ओम्स, और 2000 ओम्स इसकी भी रेजिस्टेंस है। अच्छा बेटा, अब कहते हैं, ज़रा गौर से सुनिए, each resistor P has resistance 2000 ohms, determine the change in states of light emitting diodes R and G. यहाँ पे दो, एक रेड और एक G, R and G, red and green, दो लाइट एमिटिंग डायोड हैं। ये अर्थ है, ये अर्थ लाइन है, जीरो लाइन है। यहाँ पे plus five and minus five supply voltages हैं। अच्छा भाई, अब बात करते हैं 16 डिग्री पे। 16 डिग्री, एट, एट 16 डिग्रीज, 16 डिग्रीज, इसकी रेजिस्टेंस कितनी है? 2100। अब बताओ कौन सा एलईडी ग्लो करेगा, रेड के ग्रीन? जल्दी से बताएं, जल्दी से आंसर दें बेटा। 16 डिग्री पे कौन सा एलईडी ग्लो करेगा, रेड ग्लो करेगा कि ग्रीन ग्लो करेगा? I am giving you 2 minutes to think about it. 2 minute में आंसर दो बेटा। कौन सा एलईडी ग्लो करेगा, रेड ग्लो करेगा कि ग्रीन ग्लो करेगा?
आंसर नहीं मिला मुझे अभी तक। फरीहा आंसर दें, तस्कीन आंसर दो मुझे। रेड ग्लो करेगा कि ग्रीन ग्लो करेगा जब टेम्परेचर इक्कीस सौ है? कि नहीं आता तो लिख दें। उमर अब्दुल्ला कह रहे हैं रेड ग्लो करेगा, मनाहिल शकूर कह रही है रेड ग्लो करेगा, अलीना भी कह रही है रेड ग्लो करेगा, सरदार नज़ीर मलिक भी कह रहे हैं रेड ग्लो करेगा, इजहाब भी कह रहे हैं गुड यार मैं देखता हूँ, पता नहीं मुझे पता है कि नहीं, मैं देखता हूँ मुझे आता है कि नहीं आता। ओके, मैंने पहले सबसे पहले क्या सोचना है, ये दो वोल्ट है, ये दो वोल्ट है और यहाँ पे ज़ीरो है, तो इसकी बात करें, इसकी एक वोल्ट इसको मिल रहा है, एक वोल्ट इसको मिल रहा है, तो आपने नॉन इन्वर्टिंग इनपुट तो वन वोल्ट पे फिक्स कर दी, ये तो वन वोल्ट पे फिक्स्ड है, it is fixed at one volt, it is fixed, ये फिक्स्ड कर दी आपने, फिक्स्ड। अच्छा भाई देखो ये दो वोल्ट है ना यहाँ पे, यहाँ पे जीरो है तो इधर करंट फ्लो कर रहा है, वन वोल्ट इसको मिल रहा है, वन वोल्ट जितना इसको मिल रहा है उतना यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पे वन वोल्ट आ गया, वन वोल्ट। ओके, अब इन्वर्टिंग को चेक करो, इन्वर्टिंग को, इन्वर्टिंग को चेक करते हैं। इन्वर्टिंग को ये इक्कीस सौ है, ये दो हज़ार है, अब दो वोल्ट ने इन दोनों में डिवाइड होना है, तो इधर मिलेगा मोर देन वन, इधर मिलेगा लेस। भाई इक्वली तो डिवाइड नहीं होगा ना, देखो ना, अगर ये भी दो हज़ार होता, ये भी दो हज़ार होता तो वन वोल्ट इसको मिलता, वन वोल्ट इसको मिलता। अब ये इक्कीस सौ है, ये दो हज़ार है, तो यहाँ पे वोल्टेज मिलेगी more than one volt, more than one volt, और यहाँ पे क्या मिलेगी, लेस देन वन वोल्ट। ओके, यहाँ पे लेस देन वन वोल्ट मिलेगी। जब ये लेस देन वन वोल्ट होगी, जितनी यहाँ पे वोल्टेज आएगी वो इधर आ जाएगी ना, इधर वोल्टेज वन है और इधर क्या है, less than one, less than one volt. कैसे मालूम हुआ? इन दोनों में वोल्टेज ने डिवाइड होना है, जो इसको वोल्टेज मिलेगी वो यहां पर आएगी, जो इसको वोल्टेज मिलेगी वो यहां पर आएगी, ये दोनों पैरेलल हैं। या आप समझो, ये देखो ये वोल्टेज क्या है, टू वोल्ट आ रही है ना, इक्कीस सौ को मिलेगी मेरे ख्याल से one point zero, one point one या one point zero one like इस तरह, और उसको मिलेगी पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन मिल रही है, यहाँ पे पॉइंट नाइन है। भाई देखो टू में से वन पॉइंट वन इससे ले ली, टू वोल्ट थी, यहाँ पे एनर्जी टू थी, वन पॉइंट वन इससे ले ली, तो यहाँ पे कितनी बची, zero point nine, zero point nine, zero point nine, check कर लीजिएगा, जीरो पॉइंट नाइन ही हो मेरे ख्याल से, तो इसको जीरो पॉइंट नाइन आ जाएगा, लेस देन वन है, ये वन है, ये लेस देन वन है, तो output will be negative, V out will be negative. जनाब नहीं, नेगेटिव नहीं, सॉरी, ये वन है, ये पॉइंट नाइन है, ये लेस देन वन है, तो पॉजिटिव बढ़ा है ना, तो V out will be positive. Sorry यार, ये, ये वन वोल्ट है, ये पॉइंट नाइन वोल्ट है, ये वन बढ़ा है ना, तो पॉजिटिव वाला बढ़ा है, आउटपुट पॉजिटिव होगी तो ये ग्लो करेगा। You are right. सोलह डिग्री पे रेड एलईडी ग्लो करेगा, सोलह डिग्री पे रेड एलईडी ग्लो करेगा। अब बात करते हैं अट्ठारह डिग्री पे कौन करेगा, एटीन डिग्री पे, एटीन डिग्री पे चेक करते हैं, एटीन डिग्री पे हाँ जी, 18 डिग्री पे चेक करो क्या होगा जी। 18 डिग्री पे, 18 डिग्री पे इसकी रेजिस्टेंस कितनी है, 1900, इसकी कितनी है 2000। तो इधर मिलेगा दो इक्वली, ये तो 1 वोल्ट इधर है, 1 वोल्ट इधर है, इसको तो 1 वोल्ट मिलेगा ना, ये तो 1 पे फिक्स है। अब यहाँ पे क्या है, ये 1900 है, ये 2000 है, तो उसको मोर देन 1 मिलेगा। इसको क्या मिलेगा, मोर देन 1। यहाँ पे वोल्टेज हो जाएगी मोर देन 1, मोर देन, आप निकालेंगे रेशो से कि वोल्टेज डिवाइडर रूल भी लगा सकते हैं, 2000 over 1900 plus 2000 voltage divider rule into V total. यहाँ पे जो वोल्टेज, अब बताएंगे वोल्टेज कितनी मिलेगी, तो यहाँ पे वोल्टेज मिलेगी ज़्यादा, 1 से ज़्यादा मिलेगी। तो अब यहाँ पे आ रहा है मोर देन 1, यहाँ पे आ रहा है मोर देन 1 वोल्ट। अब ये 1 है, ये मोर देन 1 है, तो आउटपुट नेगेटिव होगी, नेगेटिव वाला बड़ा है, आउटपुट नेगेटिव होगी, तो कौन ग्लो करेगा, जी ग्रीन, ग्रीन एलईडी ग्लो करेगा। कौन सा ग्लो करेगा बेटा, ग्रीन एलईडी ग्लो करेगा। अब ये ग्लो करेगा, ये आउटपुट नेगेटिव होगी, ये नेगेटिव मोर देन 1 है, ये 1 है, तो आउटपुट क्या होगी, negative output, negative V out, negative output. कौन ग्लो करेगा, सॉरी ये ग्लो करेगा, ये गेट it. तो ये बताना था 4 मार्क्स के लिए। एक और करते हैं, ये राइट वाला क्वेश्चन देखो। हाँ जी, कंपेरेटर सर्किट की बात कर रहे हैं। यार इतना ग्राफ नहीं पढ़ सकते हम, टाइम नहीं है कि पढ़ लें, चलो पढ़ लेते हैं। An operational amplifier may be used as a comparator. State the function of comparator. It compares input. When V positive is greater than V negative, output is positive. When V positive is less than V negative, the output is negative. ये बताएंगे बस आप। The variation with temperature theta of resistance. यहाँ पे रेजिस्टेंस है किलो ओम्स में और यहाँ पे टेम्परेचर है, ग्राफ गिवन है, टेम्परेचर, टेम्परेचर और रेजिस्टेंस टेम्परेचर ग्राफ गिवन है थर्मिस्टर का। जल्दी से देख लें please. The thermistor connected in a circuit. ये जो थर्मिस्टर है ये वेरिएबल रेजिस्टर है, ये 2000 ओम्स है, ये 2000 ओम्स है, ये 5 वोल्ट है। तो अब आपको पता है ये 5 वोल्ट आ रहा है ना, 5, तो 2.5 इसको मिल रहा है, 2.5 इसको मिल रहा है। जितना यहाँ पे वोल्टेज मिल रही है इधर 2.5 फिक्स हो गई, यहाँ पे 2.5 वोल्ट फिक्स हो गई, और यहाँ की वोल्टेज वेरी करेगी, टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी। The operational amplifier may be considered to ideal. Ideal operational amplifier है तो उसका गेन इन्फिनिट होगा, open loop gain. The temperature of thermistor is 10 degree Celsius. Determine the resistance of variable resistor X such that the output is 0. 10 degree temperature पे हम चाहते हैं आउटपुट 0 हो। 10 डिग्री टेम्परेचर पे V out should be 0, ये 0 चाहिए। 10 डिग्री पे ये 0 चाहिए, कैसे होगा?
इसकी कितनी रेजिस्टेंस हो, इसकी कितनी रेजिस्टेंस हो, इसकी रेजिस्टेंस आपने निकालनी है। ये पूछ रहा ना आपके। The resistance of resistor X is now held, नहीं sorry, determine the resistance of variable resistor. इसकी कितनी रेजिस्टेंस हो कि आउटपुट जीरो मिले। आउटपुट जीरो कब मिलेगी पता है ना आपको? आउटपुट जीरो कब मिलेगी? आउटपुट जीरो मिलेगी, ये 2.5 है तो ये भी 2.5 होगा, ये दोनों इक्वल होंगी तो आउटपुट जीरो मिलेगी। ये बात क्लियर है आपको? ये दोनों इनपुट्स इक्वल होंगी तो आउटपुट जीरो मिलेगी, है ना। अच्छा, अब ये 2.5 कब होगी? जब इसको 2.5 मिलेगा, जब इसको 2.5 मिलेगा तो पुत्र इसको भी 2.5 मिलेगा। टोटल तो 5 है, यहाँ तो 5 है, ये 5 आ रहा है, यहाँ पे 0 है, तो इन दोनों को 2.5 तब मिलेगा जब इन दोनों की रेजिस्टेंस इक्वल होगी। तो आप चेक कर लें कि 10 डिग्री पे इसकी कितनी रेजिस्टेंस है, जितनी इसकी रेजिस्टेंस है उतनी इसकी रेजिस्टेंस होगी। तो 10 डिग्री पे ग्राफ गिवन है, हम ग्राफ पे चेक कर लेते हैं। दोबारा सुन लो, हमें आउटपुट जीरो चाहिए, वो कहते हैं इसकी क्या रेजिस्टेंस हो कि आउटपुट जीरो आ जाए। आउटपुट जीरो कब आती है? जब इसकी दोनों इनपुट सेम होती हैं। ये 2.5 है, कैसे है? इसमें 5 आ रहा है ना, तो 2.5 इसको मिल रहा है, 2.5 इसको मिल रहा है, जितना यहां मिल रहा है उतनी वोल्टेज यहां आ रही है। वन रेशियो वन, 2.5 वोल्ट यहां पे मिल रही है, ये जंक्शन है, जंक्शन। जब we out zero आएगी तब यहां पे भी 2.5 होगा, मतलब इसको 2.5 मिलेगा। जब इसको 2.5 मिलेगा तो उसको 2.5 मिलेगा। इन दोनों में भी वन रेशियो वन होनी चाहिए, इन दोनों की रेजिस्टेंस इक्वल होनी चाहिए। तो मैं चेक कर लेता हूं थर्मिस्टर की 10 डिग्री पे कितनी रेजिस्टेंस है। ग्राफ गिवन है, टेम्परेचर 10 डिग्री, ये रेजिस्टेंस है। कितनी रेजिस्टेंस है जी? 2 और 3 के दरमियान में 2.5 किलो ओम्स, 2500 ओम्स। कितनी रेजिस्टेंस है जी? 2500 ओम्स। इसकी रेजिस्टेंस है जी 10 डिग्री पे, इसकी रेजिस्टेंस है 2500 ओम्स, तो बेटा उसकी भी 2500 होगी। ठीक है जी, अगला पार्ट। अब इसको कहते हैं फिक्स कर लिया, इसकी रेजिस्टेंस में पता चल गया 2500 ओम्स है या 2.5 किलो ओम्स है, आपकी मर्जी जो मर्जी कर लें। The resistance of X is now held at a constant value. Describe the change in output as temperature of thermistor changes from 5 to 20. 5 से 20 पे लेके आ रहे हैं, 10 इनके दरमियान में आएगा। ये, ये इसकी रेजिस्टेंस कब है? इसकी रेजिस्टेंस है एट 10 डिग्री, थर्मिस्टर की रेजिस्टेंस है 2.5 किलो ओम्स। अब मुझे सोच के बताओ, ग्राफ नहीं देख रहा मैं बात पे, 5 डिग्री पे क्या होगी? जब टेम्परेचर 5 डिग्री होगा तो इसकी रेजिस्टेंस क्या होगी बताओ? 2500 से ज़्यादा होगी कि 2500 से कम होगी? जब टेम्परेचर कम हो रहा है, 10 से 5 टेम्परेचर कम हो रहा है, थर्मिस्टर का क्या रिलेशन होता है टेम्परेचर से इनवर्स। जब टेम्परेचर कम हो रहा है तो ऑब्वियसली इसकी रेजिस्टेंस 2.5 से ज़्यादा होगी। इसकी रेजिस्टेंस क्या होगी? मोर देन more than 2500। अच्छा, फिर जब टेम्परेचर इसका हो जाएगा 20 डिग्री, वही कहना ना, टेम्परेचर कितना चेंज कर रहे हैं, 5 से 20, 20 डिग्री पे क्या होगा, 10 डिग्री पे तो ये रेजिस्टेंस है, 20 डिग्री पे कितनी रेजिस्टेंस होगी, तो जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगी, इसकी रेजिस्टेंस हो जाएगी लेस देन, क्या हो जाएगी, लेस देन 2500। भाई 10 डिग्री पे 2500 है ना, जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसकी रेजिस्टेंस कम हो जाएगी, लेस देन 2500। अच्छा, अब पहले 5 डिग्री की बात करते हैं। 5 डिग्री पे इसकी रेजिस्टेंस कितनी है, 2500 से कम है, इसकी 2500 है, इसकी लेस है, less than 2.5 kilo ohms at 5 degree. 5 degree की बात कर रहा हूँ, 5 डिग्री नहीं, 5 डिग्री पे मोर है, मोर मोर, सॉरी सॉरी, 5 डिग्री पे मोर, I am sorry, क्या हो गया मुझे, गलती है। 5 डिग्री, 5 डिग्री पे इसकी रेजिस्टेंस मोर है, ये 2500 है, ये 2500 से ज़्यादा है। अब आपको पता है इसकी रेजिस्टेंस 2500 है, इसकी रेजिस्टेंस मोर देन 2500 है, तो यहाँ जो वोल्टेज मिलेगी वो आधी से ज़्यादा मिलेगी। ये तो 2.5 पे फिक्स है। अब इन दोनों में वोल्टेज इक्वली डिवाइड नहीं होगी, 5 का आधा 2.5 और 2.5 नहीं मिलेगा, इसको मोर मिलेगा, मोर, मोर देन, जब रेजिस्टेंस ज़्यादा है, आधी से ज़्यादा है, तो वोल्टेज भी आधी से ज़्यादा मिलेगी। इधर वोल्टेज मिलेगी ग्रेटर देन 2.5, इधर वोल्टेज होगी ग्रेटर देन, वोल्टेज यहाँ पे कितनी होगी, ग्रेटर देन 2.5 वोल्ट। तो जब यहाँ पे ग्रेटर होगी तो ये क्या हो जाएगी, मोर देन 2.5। अच्छा, अब ये 2.5 है, ये मोर देन 2.5 है, तो output will be negative, negative 9। अगर ये आइडियल ऑप एम्प है, आइडियल है, आइडियल है, आइडियल पे क्या होता है, आइडियल ऑपरेशनल एम्पलीफायर हमेशा सैचुरेटेड होता है जब अगर ओपन लूप गेन इसका इन्फिनिट होता है, तो जब नेगेटिव बढ़ी है तो आउटपुट नेगेटिव आएगी। 5 डिग्री पे इसकी रेजिस्टेंस एक्स के मुकाबले में ज़्यादा होगी, जब इन दोनों में इसकी रेजिस्टेंस ज़्यादा होगी तो उसको वोल्टेज 2.5 से ज़्यादा मिलेगी, ये 2.5 से ज़्यादा है, ये 2.5 से कम है, तो output will be negative. Get it, आसान है ना। अच्छा, 20 डिग्री पे क्या होगा जी बेटा, 20 डिग्री पे क्या होगा, पहले इसको मिटा दूं। 20 डिग्री पे एट 20 डिग्री, पहले इसको मिटाना है, 20 डिग्री की बात कर रहा हूं। 20 डिग्री पे इसकी रेजिस्टेंस है 2500, वो तो वही रहेगी। 20 डिग्री पे इसकी रेजिस्टेंस लेस देन 2500, इसकी लेस है, लेस देन 2500 है। अब लेस देन 2500 है तो वोल्टेज इक्वली तो नहीं होगी, इसको वोल्टेज मिलेगी लेस, तो यहां पे क्या हो जाएगा, लेस देन, जब जितनी वो यहां पे वोल्टेज कम होगी तो यहां भी, ये दोनों पैरेलल हैं, ये वोल्टेज कम हो जाएगी तो यहां भी लेस देन 2.5। अब ये 2.5 है, ये लेस देन 2.5, पॉजिटिव बढ़ा है, तो output will be positive 9। Is it clear to you? तो ये हमने सीख लिया, अभी और क्वेश्चन करेंगे, अब आगे बढ़ते हैं बेटा,
सर electronics के कितने लेक्चर्स रहते हैं?
रहते हैं यार, कोशिश करेंगे 4 लेक्चर में ख़त्म हो जाए अगले।
क्वेश्चन कर रहे हैं ना ज़्यादा, पास्ट पेपर दस सालों के साथ साथ कर रहे हैं। आप ये क्यों नहीं देखते? हम तो इसको छह लेक्चर में ख़त्म कर देता हूँ, मेरे आठ लेक्चर अभी तक हो चुके हैं। हम आहिस्ता नहीं पढ़ रहे, हम सही पढ़ रहे हैं, लेकिन हम क्वेश्चन ज़्यादा कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप उसे लड़े नहीं। Okay now listen to me please. कोशिश करेंगे थर्सडे तक खत्म हो जाए, ठीक है? थर्टी फर्स्ट मार्च से एक दिन और ज़्यादा आगे लगेगा, माफ़ कर दीजिएगा मुझे। Now listen to me, मैं क्वेश्चन ज़्यादा करवा रहा था। अच्छा बेटा, इसको बंद करें। नेक्स्ट, हमने operational amplifier as a comparator पढ़ लिया, पढ़ लिया। अब आगे, अब मुश्किल चीज़ें आने लगी हैं। अब अगले तीनों लेक्चर में कुछ याद भी करना पड़ेगा और ज़रा अटेंटिव रहना पड़ेगा। एक डेफिनेशन लिखिए, बैंडविड्थ। बैंडविड्थ आपने टेलीकम्युनिकेशन में बैंडविड्थ पढ़ी हुई है, यहां पे थोड़ी सी डिफरेंट है। बैंडविड्थ रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज होता है, वहां पे भी टेलीकॉम में भी था, यहां पे भी है। बैंडविड्थ क्या होता है? Range of frequencies. एम्पलीफायर की बैंडविड्थ क्या होती है? वो range of frequencies at which the amplifier can give the constant gain. The range of frequencies for which amplifier can give the constant gain. वो range of frequencies for which amplifier can give the constant gain. Ideal amplifier has infinite bandwidth. Ideal जो एम्पलीफायर होता है ना, has infinite bandwidth, but real amplifier की बैंडविड्थ इन्फिनिट नहीं होती। Bandwidth, B bandwidth of real amplifier depends on gain. जितना गेन ज्यादा होगा उतनी बैंडविड्थ कम होगी। प्लीज कॉपी करें। अब ये रट्टे वाली चीजें हैं, क्यों होती है, कैसे होती है, भाई मुझे नहीं पता। अच्छा भाई, टेलीकम्युनिकेशन नहीं पढ़ा हुआ, अब बताओ ये किसका कसूर है? ये तुम्हारा कसूर है। अच्छा, अब मैं ऐसा करता हूँ कि इसको जूम पे मैं प्ले करवाता हूँ। सर हारिस से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि जूम पे तमाम लेक्चर्स प्ले कर दें। आप मुझे टाइम बताएं किस टाइम पे प्ले करिए दें, जो सब लोग फ्री हो। हेड बॉय ज़रा सबसे पता करके मुझे बताओ कि जिन जिन बच्चों ने टेलीकॉम नहीं देखा वो किस टाइम पे फ्री हैं, तो मैं सर हारिस से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो लैपटॉप पे प्ले कर देंगे। कहाँ पे प्ले करेंगे? जूम के ऊपर। मैं यहाँ पे नहीं डाल सकता, बहुत टाइम लगता है ना, मेरे पास टाइम है इतना।
तो फेसबुक ग्रुप पे नहीं होगा, जूम पे सब लोग आ जाइएगा। जो जिन जिन जिन्होंने टेलीकॉम नहीं देखा, मैं उनके लिए कर रहा हूँ ये। तो ये सर प्ले करेंगे, एक दिन में दो दो लेक्चर करेंगे तो सात आठ लेक्चर हैं वो आपके। तीन, आप कहेंगे तीन लेक्चर प्ले कर दें तो तीन भी प्ले कर देंगे, वो प्ले करने हैं और आप देखते रहेंगे। प्लीज़ सुन रहे हैं मेरी बात? सो, मुझे बता दें हेड बॉय जीशान, मैं आपकी ड्यूटी लगा रहा हूँ। गर्ल्स में किसकी ड्यूटी लगाऊँ? जिसने टेलीकॉम नहीं देखा हुआ और वो ड्यूटी ले सकता है, ज़रा सबसे पता करके बता दें कि किस टाइम पे सब बेटे बेटियाँ फ्री है। एक टाइम, एक टाइम पे जिसमें दो या तीन लेक्चर हम एक एक दिन में दिखा सकते हैं आपको और आपका टेलीकॉम ख़त्म हो जाए। इस तरीके से जो जो चैप्टर आपने रिवाइज कराने हैं, मैं इस तरह सर हारिस से रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको दिखा दें। मैं दोबारा दोबारा नहीं पढ़ा सकता यार, मैं बहुत थक जाता हूँ, बुढ़ा हो गया हूँ प्लीज़, ठीक है। सो आप मुझे टाइम बता दें, मैं जूम पे प्ले करवा दूंगा, वो जूम स्क्रीन पे भी आ जाएगा, स्क्रीन शेयर करके वो आप देखते रहिएगा, कॉपी भी कर लेंगे इंशाल्लाह। सब इकट्ठे मुझे ना टाइम बताओ प्लीज़, जिशान को बताना, जिशान मुझसे बात करे, सबसे टाइम कोऑर्डिनेट कर लें। ये ना हो कि कोई मुझे कहे कि इस वजह से नहीं हो सकता, इतने बजे नहीं आ सकता। कोशिश करें सुबह का टाइम रखें, सर हारिस सुबह के टाइम दिखा सकते हैं स्कूल वाले टाइम पे। अब
कासिम उस्मान कह रहे हैं होल्ड करना है।
आप मुझे कासिम सबसे बात कर लो, इस बैटरी के सुबह वाला टाइम रखो। ऐसे तुम शाम को तो अकेडमी पे होती हो ना, तो चला लोगे ना वहाँ से। लैपटॉप को लगाना है लाइन के ऊपर, वाईफाई पे नहीं चलाना, फिर चलेगा। अच्छा बेटा, now listen to me please. हो गया जी, लिख लिया। Bandwidth of real amplifier depends on what? Depends on gain. अच्छा, अब ये जो मैं ग्राफ बना रहा हूँ आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन थोड़ा बताना चाहता हूँ। आप कहेंगे सर क्यों बता रहे हैं, ताकि समझा सकूं आराम से। यहां पर है गेन, यहां पर है फ्रीक्वेंसी। अच्छा, डिफरेंट एम्पलीफायर का डिफरेंट करेक्टरिस्टिक कर्व होता है जो मैन्युफैक्चरर देता है। एक पर्टिकुलर एम्पलीफायर का कर्व ये है, ऐसे कुछ। ये क्या है अभी समझाता हूं। एक पर्टिकुलर एम्पलीफायर है, यहां पे लिखा हुआ है टेन पावर फाइव, यहां पे भी लिखा हुआ है टेन पावर फाइव। सुनिएगा जरा गौर से। एम्पलीफायर इस डब्बे के अंदर, इस एरिया के अंदर काम करेगा। क्या मतलब? क्या मतलब? आ, अगर तुम गेन ये रखते हो ना, अगर तुम गेन ये रखते हो, ये वाला, ये गेन रखते हो, ये ये गेन रखते हो, ये, तो ये कांस्टेंट है इतनी फ्रीक्वेंसीज के लिए, बस इतनी फ्रीक्वेंसीज के लिए, इतनी फ्रीक्वेंसीज के लिए कांस्टेंट है, कांस्टेंट है इतनी फ्रीक्वेंसीज के लिए। इस गेन पे ये बैंडविड्थ बन गई, ये रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी, इस गेन के ऊपर ये बैंडविड्थ बन गई। अच्छा, अगर आप गेन कम होता है एम्पलीफायर का गेन, आपने ये नहीं किया, आपने ये कर दिया, ये गेन है, यहाँ ये टेन पावर फोर लिखा हुआ है, चले, तो ये अगर गेन रखोगे ना तो ये कांस्टेंट रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, कांस्टेंट रहेगा इतनी फ्रीक्वेंसीज के लिए, इतनी फ्रीक्वेंसी। अब ये बैंडविड्थ बढ़ गई, देखो ये फ्लैट है, गेन, गेन फ्लैट है, बैंडविड्थ बढ़ गई, और गेन कम कर दें, गेन कम कर दें, गेन कम कर दें, गेन कर देते हैं ये थ्री, सपोज ये टेन पावर थ्री है यहाँ पे, सपोज कर लें टेन पावर थ्री है, तो ये यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक कांस्टेंट है, इससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसीज पे ये नीचे चला जाएगा, इसको फॉलो करेगा, इतनी फ्रीक्वेंसीज के लिए कांस्टेंट है। ये कांस्टेंट इस डब्बे में, ये पर्पल वाले डब्बे के अंदर रहना है, इसको मोटा कर दूं पर्पल वाले डब्बे को। हर एम्पलीफायर का इस तरह का एक करेक्टरिस्टिक कर्व होता है जो मैन्युफैक्चरर देता है। ये क्या बताता है कि अगर तुम गेन ये रखोगे ना तो ये फ्लैट रहेगा इतनी रेंज के लिए बस, अगर आप गेन कम कर दोगे तो ये फ्लैट इधर तक रहेगा, उसके बाद वाली फ्रीक्वेंसीज यूं हो जाएंगी, मतलब लोअर वाली फ्रीक्वेंसी ज्यादा एम्पलीफाई होंगी, हायर वाली फ्रीक्वेंसी कम एम्पलीफाई होंगी। अभी समझाता हूँ। और गेन कम कर दोगे, गेन ये कर दिया, सपोज यहाँ पे लिखा हुआ है टेन पावर टू, तो ये इतनी रेंज के लिए कांस्टेंट है, इतनी बैंडविड्थ बढ़ गई। तो जितना गेन कम होता है उतनी बैंडविड्थ बढ़ जाती है। आप कहेंगे सर क्यों बता रहे हैं ये? बेटा बात यह है कि जो एम्पलीफायर में आप सिग्नल देते हो ना, हर सिग्नल की कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी नहीं होती। जब मैं बोल रहा हूं, मेरे बोलने की कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी नहीं है। कभी मैं चीख के बोल रहा होता हूं तो मेरी फ्रीक्वेंसी हाई होती है, कभी मैं आहिस्ता बोल रहा हूं तो बेस ज्यादा है, फ्रीक्वेंसी कम है। हमारे बोलने की फ्रीक्वेंसी चेंज होती रहती है। मैं चाहता हूं मेरा signal equally amplify, for example, for example मेरे बोलने से इस किस्म का वोल्टेज टाइम ग्राफ बन रहा है, समझाने के लिए बता रहा हूं सिर्फ, इस किस्म का मेरे बोलने से। यहां पे क्या है, फ्रीक्वेंसी कम है, यहां पे फ्रीक्वेंसी मीडियम है, यहां पे फ्रीक्वेंसी हाई है। अब मैं चाहता हूं कि फॉर एग्जांपल यहां पे, यहां पे किसी सिग्नल की, किसी मेरे बोलने की, यहां पे किसी सिग्नल की फ्रीक्वेंसी है हंड्रेड हर्ट्ज, यहां पे किसी सिग्नल की फ्रीक्वेंसी है थाउजेंड हर्ट्ज, यहां पे उसकी फ्रीक्वेंसी है टेन पावर फोर हर्ट्ज। अब बात यह है, मैं चाहता हूं इक्वली एम्पलीफाई हो। जो लोअर फ्रीक्वेंसी है, मैंने गेन ये रख दिया, ये मैंने टेन पावर फाइव गेन रख दिया, या मैंने टेन पावर फोर गेन रख दिया, वो क्या करेगा, टेन पावर फोर गेन रखा, इतना मैंने गेन रख दिया, वो इतनी फ्रीक्वेंसीज को, फॉर एग्जांपल यहां पे लिखा हुआ है टेन पावर फोर, इतनी फ्रीक्वेंसीज को तो वो इधर तक की फ्रीक्वेंसी को तो वो ten power four time amplify करेगा, लेकिन इससे जो हायर फ्रीक्वेंसीज हैं उनको कम एम्पलीफाई करेगा। तो कहीं से सिग्नल ज्यादा एम्पलीफाई हो जाएगा, कहीं पे सिग्नल कम एम्पलीफाई होगा, तो सिग्नल डिस्टॉर्ट हो जाएगा। हम चाहते हैं इक्वली एम्पलीफाई हो, लोअर फ्रीक्वेंसी जितना एम्पलीफाई हो रही है उतनी हायर फ्रीक्वेंसी भी एम्पलीफाई हो, बैंडविड्थ ज्यादा होनी चाहिए, एम्पलीफायर की बैंडविड्थ ज्यादा होनी चाहिए। हम चाहते हैं इक्वली एम्पलीफाई हो। इक्वली एम्पलीफाई कब होगी? जब गेन कम हो जाएगा। तो गेन का और बैंडविड्थ का इन्वर्स का रिलेशन है। इस पर्पल वाले रीजन में एम्पलीफायर ऑपरेट कर सकता है। ये पर्पल वाला रीजन मैंने रट्टा नहीं मारा हुआ, ये मैन्युफैक्चरर देता है, हर एम्पलीफायर का ये डिफरेंट होता है। ओके, इस फ्रीक्वेंसी के लिए अगर आप गेन ये रखते हैं तो कांस्टेंट है इतनी फ्रीक्वेंसीज के लिए, अगर आप गेन रखते हैं तो ये कांस्टेंट है इतनी फ्रीक्वेंसीज के लिए, ये, ये कांस्टेंट है इतनी फ्रीक्वेंसीज के लिए, उसके बाद नीचे आने लग जाता है।
तो ये बात क्लियर हुई आपको? तो अगर गेन कांस्टेंट नहीं होगा तो क्या होगा? आपका सिग्नल डिस्टॉर्ट हो जाएगा, कहीं पे ज्यादा एम्पलीफाई हो जाएगा, कहीं पे कम एम्पलीफाई हो जाएगा। Is it clear to you? तो, तो हम क्या चाहते हैं? Gain bandwidth should be high. Range of frequencies for which the amplifier can give the constant gain, उसको बोलते हैं बैंडविड्थ। आइडियल एम्पलीफायर की बैंडविड्थ इन्फिनिट होती है। Ideal amplifier has infinite bandwidth, उसकी इन्फिनिट बैंडविड्थ होती है। रियल एम्पलीफायर की बैंडविड्थ डिपेंड्स ऑन गेन। ठीक है, तो क्या करना चाहिए जनाब? To increase the bandwidth, next line लिखो, to increase the bandwidth gain must be reduced. To increase the bandwidth gain must be reduced. तो बैंडविड्थ बढ़ाने के लिए गेन को कम करना पड़ेगा। कॉपी करें, हम चाहते हैं बैंडविड्थ ज्यादा हो, अगर ज्यादा गेन होगा तो बैंडविड्थ कम होगी। बैंडविड्थ क्या होता है? वो range of frequencies for which the amplifier can give the constant gain, वो range of frequencies for which the amplifier can give the constant gain.
Sir Qasim ने सजेशन दिया कि केमिस्ट्री की क्लास के बाद कोई भी क्लास नहीं होती तो वो स्लॉट सबसे अच्छा है।
कितने बजे का है? दो घंटे है, डेढ़ घंटे?
सुबह सुबह यस सुबह के टाइम।
चलो ठीक है, फिर कर दो। ठीक है, आपको मैं टेलीकॉम के लेक्चर दे दूंगा तो कर दोगे ना? चला दें, बहुत फिट हो गया काम, ले, नए वाले।
वो है हमारे पास। जी नहीं मैम।
अच्छा मेरा बेटा, मैं रेस कर रहा हूँ उसको, अगले स्क्रीन पे आ जाते हैं। अच्छा भाई लिसन लिसन, आगे चल रहा हूँ। Advantages of reducing the gain, एक मैं बताता हूं आपको। Advantages of reducing the gain, advantages of reducing the gain. Number one, bandwidth increases. Number two, more less distortion in signal, less distortion in signal और more stability, more. आप कहेंगे सर क्या लिखते जा रहे हैं, लिखो तो सही। गेन कम होने का क्या फायदा होता है? बैंडविड्थ बढ़ जाती है, लेस डिस्टॉर्शन इन सिग्नल होती है, और मोर स्टेबिलिटी होती है। <clears throat> देखो बैंडविड्थ बढ़ जाएगी तो क्या होगा? बैंडविड्थ एक ही वर्ड है, बैंडविड्थ बढ़ जाएगी तो क्या होगा? हर फ्रीक्वेंसी इक्वली एम्पलीफाई होगी। अगर ऐसा हो कि हायर फ्रीक्वेंसी कम एम्पलीफाई हो और लोअर फ्रीक्वेंसी ज्यादा एम्पलीफाई हो जाए, देखो आपका सिग्नल ऐसे था, ऐसे था, अब हो ये रहा है ये लोअर फ्रीक्वेंसी है, ये ज्यादा एम्पलीफाई हो गए, ये कम एम्पलीफाई हुआ, ये दरमियाना एम्पलीफाई हुआ, ये और कम एम्पलीफाई हुआ। इनपुट सिग्नल ऐसा था, आउटपुट सिग्नल ऐसा मिल गया, वोल्टेज टाइम, तो सिग्नल डिस्टॉर्ट हो गया ना। ये तो इक्वली एम्पलीफाई था, यहाँ पे ज्यादा एम्पलीफाई हो गया, यहाँ पे लोअर फ्रीक्वेंसी थी ज्यादा एम्पलीफाई हो गई, हायर फ्रीक्वेंसी कम एम्पलीफाई हो गई। तो एक तो ये, ये सिग्नल डिस्टॉर्ट हो गया है। अगर बैंडविड्थ ज्यादा हो जाएगी तो सिग्नल की डिस्टॉर्शन कम हो जाएगी, वो हर जगह पे इक्वली एम्पलीफाई होगा। एक मसला। दूसरा मसला क्या था, आपको याद होगा हमने, अ, ये पढ़ा था, मैंने आपको पढ़ाया था, ये एम्पलीफायर है, इसके मैंने इन्वर्टिंग को अर्थ कर दिया, इसको अर्थ कर दिया और यहाँ पे सिग्नल दे रहा हूँ, मैंने ये सिग्नल दिया यहाँ पे, ये वोल्टेज टाइम। अच्छा ये था वन वोल्ट, इसका गे-, सप्लाई वोल्टेज कितनी थी? सप्लाई वोल्टेज थी, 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 थी टेन वोल्ट। मैंने कहा था आउटपुट ड्रॉ करें। गेन कितना है? इसका गेन है जी, इसका गेन है एट। तो आपने बना दिया, अच्छा यार गेन एट है तो आउटपुट क्या होगी? पहले तो देखा कहाँ पे दे रहे हैं सिग्नल, कहाँ पे दे रहे हैं, पॉजिटिव वाले को सिग्नल दे रहे हैं, तो क्रस्ट है ना, क्रस्ट ही मिलेगा। और इसका एम्पलीट्यूड कितना है? हाँ जी, ये क्रस्ट है ना, इसका एम्पलीट्यूड वन है ना, तो आउटपुट जो होगी उसका एम्पलीट्यूड एट टाइम ज्यादा हो जाएगा। तो ये कहाँ तक जाएगा? एट तक ऊपर गया था, एट तक नीचे आया था, है ना। ये बन गई थी आउटपुट आपकी। गेन एट था तो ये आउटपुट थी। देखो जो इनपुट की शेप है वही आउटपुट की शेप है, जो इनपुट की शेप है वही आउटपुट की शेप है, शेप खराब नहीं हुई। अच्छा आप जरा सोचो, सोचो, प्लीज लिसन टू मी, जरा बोर्ड पे आओ। अगर यहां पे गेन होता फिफ्टीन, यहां पे गेन कितना होता? फिफ्टीन। अगर गेन फिफ्टीन होता, अगर गेन, गेन कितना होता? Now the gain is fifteen. अगर गेन फिफ्टीन होता तो आपकी वेव कैसे बनती? फिफ्टीन तक आइडियली ऊपर जाती, फिफ्टीन तक नीचे आती, है ना। आइडियल वेव यही बनती, वोल्टेज टाइम फिफ्टीन तक ऊपर जाती, फिफ्टीन तक नीचे आती। अब प्रॉब्लम क्या है, सप्लाई वोल्टेज कितनी है? टेन, टेन से ऊपर तो जा ही नहीं सकती। तो आपने क्या किया था उसको याद है, क्लिपिंग की थी इसकी, हमने इस वेव की क्लिपिंग टेन यहाँ पे है, सपोज कहाँ पे है टेन, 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 टेन यहाँ है, तो ये यूं वे, वेव यूं मिलेगी आपको, फ्लैट हो जाएगी आउटपुट, आउटपुट आके फ्लैट हो जाएगी, तो आपका सिग्नल यूं मिलेगा। Your signal will be like this, पढ़ा था आप लोगों ने, आपका सिग्नल यहां तक आएगा बस, देखो आप इनपुट दे रहे हो ये शेप, आउटपुट मिल रही है ये शेप, खराब होगी ना शेप, शेप खराब होगी ना, सिग्नल डिस्टॉर्ट हो गया क्योंकि गेन ज्यादा है। गेन 8 था तो इनपुट आउटपुट की शेप सेम थी, शेप इंफॉर्मेशन होती है, जो इनपुट की शेप थी वही आउटपुट की शेप थी जब गेन 8 था। जब गेन तुमने 8 से 15 कर दिया, गेन को बढ़ा दिया, तो क्या होगी, इनपुट की शेप ये है, आउटपुट की शेप ये हो गई, सिग्नल डिस्टॉर्ट हो गया ना, किससे, गेन के ज्यादा होने से। तो गेन के ज्यादा होने से सिग्नल डिस्टॉर्ट हो सकता है। तो हमें क्या करना है, advantages of reducing the gain. अगर गेन कम होगा तो क्या होगा, बैंडविड्थ भी ज्यादा हो जाएगी और सिग्नल डिस्टॉर्शन, भाई अगर गेन 10 है तो आउटपुट ऐसे मिल रही है, गेन 8 है तो आउटपुट वैसे मिल रही है जैसे इनपुट है। तो जब गेन कम होता है तो आउटपुट इनपुट की शेप खराब नहीं होती, सिग्नल डिस्टॉर्ट नहीं होता, सिग्नल स्टेबल हो जाता है। अब मेरी बातें ये क्लियर हो गई होंगी आपको। जब गेन कम होता है तो बैंडविड्थ बढ़ जाती है, लेस डिस्टॉर्शन होती है, मोर स्टेबिलिटी होती है। अब गेन को कैसे कम करें? गेन को कम करने के लिए हमें फीडबैक लेना पड़ता है, नेगेटिव फीडबैक। गेन को रिड्यूस करने के लिए we have to take negative feedback. तो लिखिए next time, to reduce the gain we have to take negative feedback. यहां लिख देता हूं, to reduce the gain we have to use negative feedback. अब ये समझाना है मैंने, हमने पढ़ना है फीडबैक क्या होता है। गेन के कम करने के फायदे क्या हैं, बैंडविड्थ बढ़ जाती है और क्या होता है, सिग्नल स्टेबल हो जाता है, खराब नहीं होता। अगर गेन ज्यादा होगा तो सिग्नल डिस्टॉर्टेड हो जाएगा। जिशान इंसान बन जाए यार, करते रहना जूम से तुम कॉपी यार, फेसबुक पे अपलोड करने में टाइम बहुत लगता है, मैं नहीं कर सकता। <clears throat> अच्छा भाई आगे चल रहे हैं। फीडबैक टाइम कितना रहता है? 15 मिनट है।
नहीं सर, दस दस मिनट।
अच्छा अभी 10 मिनट हैं और ये टॉपिक मुश्किल है, समझ तो आएगा नहीं आपको। मैं ख़त्म, मैं आपको नहीं कह रहा, प्लीज़ ज़रा देख लें। अगर आप लिख, तेज़ तेज़ नहीं लिख सकते, बस सुनने पे तवज्जो दें ज़रा। फीडबैक क्या होता है? फीडबैक होता है, ये एम्पलीफायर है, मैं इसकी दोनों इनपुट्स को इकट्ठे दिखा रहा हूँ, कंबाइन करके दिखा रहा हूँ। ये आउटपुट है, बेटा जरा लिखने पे नहीं, सुनने पे तवज्जो दें। आउटपुट इनपुट, आउटपुट को दोबारा इनपुट से जोड़ देना डायरेक्टली या सम पार्ट को जोड़ देना, इसको बोलते हैं फीडबैक। कनेक्टिंग आउटपुट और fraction of output to the input is called feedback. अब लिख लें चलें, और फ्रैक्शन ऑफ आउटपुट, असल में आउटपुट को दोबारा इनपुट से कनेक्ट करना फीडबैक होता है। कनेक्टिंग आउटपुट और fraction of output to input, feedback. Connecting output और fraction of output to the input is called feedback, is known as feedback. Output को दोबारा इनपुट से कनेक्ट कर देना, ये जो यूँ कर रहे हो ना, ये फीडबैक है, फीडबैक। कॉपी कर लिया? जल्दी से कॉपी करें। ओके, कनेक्टिंग आउटपुट और fraction of output to input is known as feedback. Now listen to please. अब क्या कर रहा हूं बेटा, अब बेटा ये मैथमेटिक्स है थोड़ा सा, ये देखो, ये add, A double D add, ये कंबाइन इनपुट्स बनाई, यहाँ पे एक रेजिस्टर लगा दिया, ये ऊपर तक नजर आ रहा है,
Yes sir.
इसको बोलते हैं फीडबैक रेजिस्टर। फीडबैक रेजिस्टर, ये एक्स पॉइंट है, यहाँ पे लिख दिया वी इन, यहाँ पे है वी आउट। प्लीज ड्रॉ करें, इन दोनों इनपुट्स को कंबाइन कर दिया मैंने, बाद में बात करते हैं। यहाँ नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, एक चीज मैंने गलत बना दी है, ये यहाँ दिखाना है।
अच्छा भाई, V out, for example V out मिल रही है आपको 12 वोल्ट। आप ये देखिए यहाँ से वापस वापस आ रहे हैं, वापस आ रहे हैं। कुछ ये रेजिस्टर कंज्यूम करेगा, इसको बोलते हैं, इसके रेजिस्टर को बोलते हैं आरएफ, फीडबैक रेजिस्टर। कुछ ये रेजिस्टर कंज्यूम कर लेगा वोल्टेज, यहाँ पे 12 थी, इससे 9 कंज्यूम कर ली, यहाँ पे 3 बची, तो 3 इसका क्या है, 3 12 का क्या है, 3 12 का क्या है, 3 12 का 1/4 है, तो यहाँ पे बीटा 1/4 हो जाएगी। Beta V out, beta is some fraction, beta is fraction of output, it may be 1/3, it may be 1/5, it may be 2/7, it may be three, three eighth, कुछ भी हो सकती है। आउटपुट जितनी भी आ रही है, जब यहाँ पे जाएगी कुछ ये कंज्यूम करेगा, उसकी कुछ फ्रैक्शन यहाँ पे पहुंचेगी। Beta is less than 1, beta is less than 1, ये क्या है, less than 1, it is less than 1, some fraction. देखो बेटा, ये जो आउटपुट आ रही है, ये, ये मैंने रेजिस्टर लगाया हुआ है। अगर मैं रेजिस्टर डायरेक्टली लगा देता तो सारी की सारी आउटपुट इनपुट में ऐड हो जाती, ये ऐड हो जाती। अब मैं क्या लगाया है यहाँ पे, यहाँ पे मिल रही है 10 और यहाँ पे 5 ये कंज्यूम कर रहा है, तो यहाँ पे 5 आएगी ना, तो 5 10 का क्या होता है, हाफ, तो बीटा हाफ होगी। Beta V out, what is beta V out? Beta is less than 1, beta is some fraction of output, beta is some fraction of output. अब जरा मैथमेटिक्स लगा रहा हूं मैं बेटा, अब stop writing, listen to me. अच्छा, आउटपुट क्या होती है? आउटपुट होती है गेन, इसको बोलते हैं open loop gain is equal to input to amplifier. बेटा थोड़ी मुश्किल चीज है, please please pay attention, please pay attention, मुश्किल चीज है। ये क्या है, इसको बोलते हैं ओपन लूप गेन। अब दो गेन होते हैं, एक होता है open loop gain without feedback, एक होता है close loop gain with feedback. अब ये लूप बन गया, लूप, अब इसका गेन चेंज हो गया, अब जो गेन होगा ना वो होगा क्लोज लूप गेन। ये ए नॉट क्या था, open loop gain, open loop gain. Open loop gain क्या होता है, विदाउट फीडबैक जो गेन होता है उसको बोलते हैं ओपन लूप गेन, और वो आइडियल एम्पलीफायर का इन्फिनिट होता है। दूसरा होता है close loop gain. Close loop gain कब होता है, जब आपने फीडबैक लिया होता है तो गेन चेंज हो जाता है, उसको बोलते हैं क्लोज लूप गेन। अब मैं क्लोज लूप गेन का एक्सप्रेशन निकालने लगा हूं, आपको गेन कम करके होना है। सुनो please, V out is equal to A naught plus, बेटा आप please stop writing, look at the board please, look at the board please, पीछे वाला दोबारा कॉपी कर लेंगे, ये सुनो जरा गौर से। We out, अब दो चीजें इनपुट कर रहे हैं, क्या चीजें इनपुट कर रहे हैं, एक तो इनपुट सिग्नल आ रहा है और आउटपुट की कुछ फ्रैक्शन भी आ रही है, ये दो चीजें ऐड हो रही है, तो इसके इनपुट में दो चीजें जा रही है, एक इनपुट सिग्नल आ रहा है, एक इनपुट we in signal आ रहा है और इसकी आउटपुट की कुछ फ्रैक्शन आ रही है। तो V in plus beta V out. यहां तक मेरी बात सुनो प्लीज, आपको समझ आना चाहिए। एम्पलीफायर आउटपुट क्या देता है, gain into input to amplifier.
Gain, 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 open loop gain होता है ये। दो चीजें इस पे ऐड हो रही हैं, एक तो इनपुट आ रही है, एक ये आउटपुट को भी तो यहाँ दोबारा अटैच कर दिया ना, लेकिन डायरेक्ट सारी की सारी आउटपुट नहीं, उसकी कुछ फ्रैक्शन आ रही है, हाफ या वन थर्ड या two seven, half, one third, one four, fifth, five seven, two nine, कुछ भी हो सकती है। Okay, now listen to me. अब यहाँ पे जरा सब्जेक्ट बनाओ, इस, इसको लिखो और सब्जेक्ट बनाओ। मुझे, मुझे किसका एक्सप्रेशन चाहिए? मुझे जो ये एक्सप्रेशन चाहिए, वी आउट और वी इन, इसका एक्सप्रेशन चाहिए। इस पे इसको सब्जेक्ट बनाओ, प्लीज कॉपी करें और जल्दी से सब्जेक्ट बनाएं। आपका आंसर आएगा, ये आंसर आएगा, चेक करो आता है कि नहीं आता। इस एक्सप्रेशन में ये सब्जेक्ट बनाओ, इसको बोलूंगा मैं close loop gain, closed loop gain A किसके इक्वल होता है? ए नॉट वन माइनस जी, पहले ब्रैकेट खोलें और सब्जेक्ट बनाएं we out और वी इन। ब्रैकेट खोल रहा हूं मैं, ए not we इन इससे मल्टीप्लाई होगा और इससे मल्टीप्लाई होगा, plus A naught beta V out. अब we out यहां भी है, यहां भी है, we out एक तरफ ले आए, कॉमन ले लें, V out minus A naught beta V out is equal to A naught into V in. यहां से we out common ले लें, we out common ले लिया, one minus A naught beta is equal to A naught. अब वी इन इधर आ गया, ये उधर चला गया, तो क्या हो जाएगा बेटा, वी इन इधर आ जाएगा, ये उधर चला जाएगा, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, V out over V in is equal to A naught over one minus A naught beta. ये चीज बन जाएगी, ये चीज जी। आपके गेन का नया एक्सप्रेशन आ गया बेटा, जल्दी से देखिए प्लीज। हाँ भाई मेरी बात सुनो तो जल्दी से प्लीज। हमने क्या किया, ये एक्सप्रेशन लिखा और यहाँ पे we out और वी इन को सब्जेक्ट बना लिया। हमेशा ऐसे ही करेंगे, we out और वी इन क्या होता है, ये होता है गेन, ये होता है गेन, लेकिन अब गेन चेंज हो गया है, फीडबैक के साथ गेन, इसको बोलते हैं क्लोज्ड लूप गेन। ये जो क्लोज्ड लूप गेन है ये ए नॉट और one minus A naught beta के इक्वल आया। जल्दी से मेरी बात सुनो प्लीज।
फीडबैक लगाने से गेन चेंज हो गया, गेन का एक्सप्रेशन चेंज हो गया, गेन का एक्सप्रेशन चेंज हो गया। फीडबैक लगाने से आपका गेन पहले ए नॉट था ना, अब ए नॉट नहीं रहा, अब ए हो गया है। क्या हो गया? A naught over one minus beta A naught. Beta is some fraction, beta is less than one. अच्छा, मेरी बात जरा गौर से सुनिए प्लीज, अब, अब जितना भी लिख लिया मेरी बात सुनो गौर से। ये जो टर्म है ये होता है डिनोमिनेटर, ये डिनोमिनेटर है। अगर किसी चीज का डिनोमिनेटर फॉर एग्जांपल फाइव है, मैं ऊपर वाली चीजें मिटा रहा हूं, अगर किसी चीज का डिनोमिनेटर वन हो तो क्या होता है? सुनो, ये फाइव है, इसका डिनोमिनेटर वन हो तो आंसर फाइव आएगा। अगर इसका डिनोमिनेटर पॉइंट वन हो, लेस देन वन हो तो आंसर फिफ्टी आएगा। अगर इसका डिनोमिनेटर टू हो तो आंसर टू पॉइंट फाइव आएगा। तो अगर डिनोमिनेटर मोर देन वन होता है तो आंसर छोटा आता है, अगर डिनोमिनेटर लेस देन वन होता है तो आंसर बड़ा आता है। अब it should be, it should be more than one, it should be more than one. क्यों? क्योंकि हम गेन को रिड्यूस करना चाहते हैं ना। मैं इसको चाहता हूं छोटा आंसर आए, मैं चाहता हूं ए छोटा आंसर आए, तो ये मोर देन वन होना चाहिए, इसको वन से बड़ा होना चाहिए। देखिए वन से बड़ा कैसे हो सकता है? देखो ना, वन में से जब तुम कुछ माइनस करोगे तो वन से छोटा आंसर आएगा ना। देखो ना, वन माइनस पॉइंट वन या वन माइनस ये पॉइंट टू है या ये पॉइंट फोर है, जो भी है, जब वन से कुछ माइनस कर दोगे तो आंसर छोटा आएगा ना। नहीं नहीं, मुझे तो आंसर वन से बड़ा चाहिए। तो ये तभी पॉसिबल है कि बीटा की वैल्यू नहीं, देखो बेटा, अगर ये वन से छोटा हो जाएगा, जब आप किसी चीज को लेस देन वन पे डिवाइड करोगे तो आंसर तो बड़ा आएगा। देखो ना, यहां पे डिवाइड कर रहा हूं ना मैं, यहां पे लेस देन वन से, ये किसको डिवाइड कर रहा हूं? लेस देन वन से डिवाइड करो तो आंसर और बड़ा आ रहा है, इससे भी बड़ा आंसर आ रहा है। तो अगर ये लेस देन वन होता है तो आपका आंसर तो बहुत बड़ा हो जाएगा, इससे भी बड़ा हो जाएगा। मुझे गेन को बढ़ाना नहीं है, घटाना है। तो इस वैल्यू को क्या होना चाहिए? Should be more than one, it should be more than one. वो तभी पॉसिबल है जब बीटा की वैल्यू नेगेटिव होगी। जब बीटा की वैल्यू नेगेटिव होगी तो ये नेगेटिव और ये नेगेटिव मिलके पॉजिटिव हो जाएगा और ये जो आपस में दोनों टर्म्स जमा हो जाएंगी, जमा होके मोर देन वन आंसर आएगा और ये गेन छोटा हो जाएगा। It should be more than one, only possible, इतना अंदर लिखा हुआ है, it should be more लिखा हुआ है, more than one, only possible when beta is negative. ये बीटा नेगेटिव कैसे होता है? बीटा नेगेटिव होता है कि फीडबैक हम लगाएं इन्वर्टिंग इनपुट में। देखो आपको पता है ना, हमने तो ये कंबाइंड इनपुट्स बनाई थी, एम्पलीफायर की दो इनपुट्स होती है, एक होती है नेगेटिव, एक होती है पॉजिटिव। तो हम फीडबैक हमेशा यहां पे लगाएंगे, फीडबैक जो लेंगे वो हमेशा इन्वर्टिंग इनपुट पे लेंगे। जब इन्वर्टिंग इनपुट पे लेंगे तो फिर क्या आ जाएगा? Beta will be negative.
बीटा की वैल्यू नेगेटिव आ जाएगी। क्यों? क्यों नेगेटिव आएगी? भाई देखो ना, आपको पता है इन दोनों का साइन ऑपोजिट होता है। अगर ये प्लस है तो ये माइनस होती है, अगर ये माइनस है तो ये प्लस होती है। तो अगर ये प्लस आउटपुट आई हुई है तो प्लस जाएगी, प्लस जाएगी, प्लस जाएगी, ये प्लस आई हुई है तो ये इधर इनपुट नेगेटिव आ रही थी तो प्लस नेगेटिव पे मिलकर आंसर छोटा हो जाएगा। और अगर यहाँ पे प्लस दिया हुआ था तो आंसर माइनस आ रहा था, आंसर माइनस आएगा तो जब ये दोबारा इसमें ऐड होगा, माइनस प्लस में ऐड होगा तो ये वैल्यू छोटी हो जाएगी। जब इसकी इनपुट, एक्चुअल इनपुट छोटी हो जाएगी तो आउटपुट छोटा आंसर आएगा। मैं चाहता हूँ इसकी जो टोटल इनपुट है, यहाँ पे जो वैल्यू है ना एक्स पे वैल्यू छोटी हो जाए। अब वो कब पॉसिबल होती है? जब बीटा की वैल्यू, इतनी डिटेल नहीं चाहिए, आप रट्टा लगाएंगे। क्या रट्टा लगाएंगे? मुझे ये मोर देन वन चाहिए। ये मोर देन वन कब होगा? जब वन में ये टर्म प्लस होगी। वन में ये टर्म प्लस कब हो सकती है? फार्मूले तो माइनस है, ये टर्म प्लस तब हो सकती है जब बीटा की वैल्यू नेगेटिव हो। और बीटा नेगेटिव कब होगा? जब हम नेगेटिव फीडबैक लेंगे। What is meant by negative feedback? Connecting output to the inverting input is called negative feedback. तो लिखिए, it should be more than one, only possible when beta is negative. तो बीटा will be negative, अगली स्क्रीन पे लिखूंगा मैं, ये मिटा देता हूं ना, more than one less than one. Beta will be negative when feedback, feedback is connected to inverting input known as negative feedback, known as negative feedback. बेटा अब इसको याद कर लें, मुझे समझाना नहीं आता ये, I am sorry, इसको याद कर लें। क्या याद करें कि गेन का जो फार्मूला होता है वो होता है A over A naught one minus beta A naught. हमें गेन को घटाना है, गेन घटेगा तो बैंडविड्थ बढ़ जाएगी, सिग्नल डिस्टॉर्शन नहीं होगी। अब गेन कब कम होगा? मुझे गेन को कम करना है। गेन कब कम होगा? जब ये डिनोमिनेटर मोर देन वन होगा। मोर देन वन में ये टर्म ऐड होनी चाहिए, वन के साथ ये ऐड होनी चाहिए। वन से कुछ माइनस होगा तो लेस देन वन आ जाएगा, आंसर बड़ा आ जाएगा। अब मुझे इसको क्या करना है, इसको करना है मोर देन वन। अब नेगेटिव तो है, अब नेगेटिव को पॉजिटिव बनाना है, तो बीटा की वैल्यू नेगेटिव होगी तो ये पॉजिटिव बन जाएगा। और बीटा नेगेटिव कब होता है? जब हम नेगेटिव फीडबैक लेते हैं। इसको याद कर लें, beta will be negative when feedback is connected with the inverting input. आपने यहाँ पे दोनों इनपुट्स इकट्ठी दिखाई थी, फीडबैक लिया, आउटपुट को इनपुट से कनेक्ट करने को बोलते हैं फीडबैक, आउटपुट को इन्वर्टिंग से कनेक्ट करने को बोलते हैं नेगेटिव फीडबैक, आउटपुट को पॉजिटिव से कनेक्ट करने को बोलेंगे पॉजिटिव फीडबैक। तो we don't need positive feedback, वो तो गेन को बढ़ा देगा, हमें लेना है नेगेटिव फीडबैक। तो नेगेटिव फीडबैक कब आएगा? जब बीटा नेगेटिव होगा, and beta will be negative. Beta is what? Beta is fraction, fraction of output. Beta will be negative when, when feedback is, back is taken along inverting input. हम क्या करेंगे? इन्वर्टिंग इनपुट के अक्रॉस फीडबैक लेंगे। खत्म हो गया बेटा ये। सॉरी यार, आपको रट्टा लगवाया मैंने, इतना टाइम नहीं है समझने वाला, इसको याद कर लें बस। ये नेगेटिव फीडबैक है, ये आउटपुट को इससे कनेक्ट कर दिया, नेगेटिव वाले से कनेक्ट कर दिया, ये नेगेटिव वाले से, ये आउटपुट है, इसको बोलते हैं नेगेटिव फीडबैक। ये है नेगेटिव फीड। इस एक लाइन रट्टा लगा लो, बाकी मैंने समझा दिया आपको। क्या रट्टा लगाई है कि सर क्यों नेगेटिव आता है, ये क्या मसला है। आपको अगर सोचें तो अगर यहाँ पॉजिटिव दे रहे हैं तो आज तो नेगेटिव आएगा, असल में मुझे ये वैल्यू छोटी चाहिए, तो फिर क्या होगा, ये, ये नेगेटिव इनपुट आ रही है, यहाँ पे पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव आएगा, तो जब पॉजिटिव वैल्यू नेगेटिव में ऐड होगी तो इनपुट छोटी हो जाएगी, जब इनपुट छोटी होती है तो आउटपुट भी छोटी हो जाती है। नहीं समझ में आएगा ना, छोड़े इसको बस। Beta will be negative when feedback is taken along inverting input, बस काफी है। तो आज हमने क्या पढ़ा है? आज हमने पढ़ा है what is bandwidth. Bandwidth क्या होता है? Range of frequencies for which the amplifier can give the constant gain. Okay, हम चाहते हैं कि हर फ्रीक्वेंसी इक्वली एम्पलीफाई हो। अगर हायर फ्रीक्वेंसी कम एम्पलीफाई होंगी और लोअर फ्रीक्वेंसी ज्यादा एम्पलीफाई हो जाएंगी तो सिग्नल डिस्टॉर्ट हो जाएगा। सिग्नल की डिस्टॉर्शन को बचाने के लिए हमें बैंडविड्थ को ज्यादा करना पड़ता है, और बैंडविड्थ ज्यादा कब होगी? जब गेन कम हो जाएगा, और जब गेन कम हो जाएगा तो एम्पलीफायर सैचुरेट नहीं होगा, फ्लैट आउटपुट नहीं मिलेगी। तो गेन को कम करने के लिए नेगेटिव फीडबैक लेना पड़ता है। फीडबैक का क्या मतलब होता है? आउटपुट को इनपुट से कनेक्ट कर देना, इसको बोलते हैं फीडबैक। अब इसका मैथमेटिक्स किया तो गेन का ये एक्सप्रेशन आ गया, ये डेरिवेशन आपको आनी चाहिए, एग्जाम में आती है। आउटपुट क्या होती है? Gain into input to input to amplifier, V out is equal to gain. दो चीजें इनपुट हो रही है, सिग्नल आ रहा है, एक इसकी आउटपुट की फ्रैक्शन आ रही है। असल में हम चाहते हैं इनपुट कम हो जाए, ये नेगेटिव होगी ना तो ये पॉजिटिव वैल्यू में जब नेगेटिव ऐड होगी तो आंसर छोटा आएगा, इसलिए बीटा नेगेटिव होना चाहिए। बहरहाल we out this और दिस, यहां से हमने सॉल्व किया, we out और वी इन को सब्जेक्ट बना लिया, we out और वी इन गेन होता है। अब जो गेन है वो है close loop gain with feedback. पहले ओपन लूप गेन था विदाउट फीडबैक, अब एक क्लोज लूप गेन। ये जो क्लोज लूप गेन है ये हमने चेंज कर दिया है, इसका एक्सप्रेशन नया आ गया, ये A naught over one minus beta A naught. अब ये जो एक्सप्रेशन आया तो मुझे गेन को कम करना है। गेन कम तब होगा जब डिनोमिनेटर वन से बड़ा होगा। जब डिनोमिनेटर वन से कब बड़ा होगा? जब वन में ये टर्म ऐड होगी। वन में ये टर्म ऐड कब होगी? जब बीटा की वैल्यू नेगेटिव होगी, याद कर लें। और बीटा नेगेटिव कब होगा? जब हम इन्वर्टिंग इनपुट में फीडबैक लगाएंगे। जब हम इन्वर्टिंग इनपुट में फीडबैक लगाएंगे, इसको याद कर लें। आज के लिए काफी है, कल आगे पढ़ेंगे, दो लेक्चर में खत्म हो जाएगा आगे इंशाल्लाह। Thank you students. दस मिनट।